ପଛୁଆ ବର୍ଗ ବା OBC ଏହି ବର୍ଗଙ୍କୁ ସଂରକ୍ଷଣ ଦେବା କ୍ଷେତ୍ରରେ ଶିକ୍ଷା ହେଉ ବା ନିଯୁକ୍ତି ହେଉ, ୟାକୁ ନେଇକି ବିଭିନ୍ନ ସମୟରେ ବିଭିନ୍ନ ତର୍କ ହୁଏ, ବିତର୍କ ହୁଏ, ୟାକୁ ନେଇକି ରାଜନୀତି ମଧ୍ୟ ହୁଏ। କିନ୍ତୁ ପ୍ରକୃତରେ ଆମ ରାଜ୍ୟରେ ଓଡ଼ିଶାରେ OBC ବର୍ଗଙ୍କୁ ରାଜ୍ୟ ସରକାର କେତେ ସଂରକ୍ଷଣ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିଛନ୍ତି, କେଉଁ କେଉଁ କ୍ଷେତ୍ରରେ କରିଛନ୍ତି, ୟାକୁ ନେଇକି ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରଶ୍ନ ମଧ୍ୟ ଉଠୁଛି। ତେବେ ଏ ନେଇକି ଆମେ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା, ପ୍ରକୃତରେ ଓଡ଼ିଶାରେ OBC ବର୍ଗଙ୍କୁ ସଂରକ୍ଷଣ ମିଳୁଛି ନା କେବଳ ଏହା ପ୍ରଚାରରେ ସୀମିତ ରହିଛି, ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କର ବୟାନବାଜିରେ ସୀମିତ ରହିଛି। ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ BJP OBC ମୋର୍ଚ୍ଚାର ସଭାପତି ଅଛନ୍ତି, ଆସନ୍ତୁ ସିଧାସଳଖ ତାଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିବା। सर, आपको पहले तो स्वागत करना चाहूँगा उड़ीसा में और Argus News में। जी, ये जो एक मुद्दा बना है, बड़ा मुद्दा है, इसको इसको लेके बार बार राजनीति की जाती है। जब भी चुनाव का समय आता है इसको एक प्रसंग करके लोगों के पास सरकारें जाती हैं, नहीं तो विभिन्न जो होते हैं पार्टियां होती हैं वो भी जाते हैं। लेकिन केंद्र में और यहाँ उड़ीसा में आपने क्या देखा, OBC वर्ग को संरक्षण या reservation ये मिल रहा है सटीक?
आज लोकप्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 2014 से सत्ता संभालते हुए आ रहे हैं, तब से लेकर आज तक लगभग 9 साल के अंदर पिछड़ा वर्ग समाज के लिए, उनके हित के लिए ऐतिहासिक महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया। ये कभी मुमकिन नहीं था। एक पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा देने से, मंडल कमीशन से सिफारिश से ये पिछड़ा वर्ग समाज को जो 27% आरक्षण मिला सरकारी नौकरियों में और शिक्षा में, वो ठीक ढंग से अमल होने के लिए आज मजबूत आयोग बनाया गया। इसके पहले दंतहीन था। दूसरा देखो, पहली बार 75 साल के आज़ादी के अंदर 27 OBC समाज के लोगों को केंद्र मंत्रिमंडल में भागीदार बनाना, उनका मान सम्मान और गौरव बढ़ाया मोदी जी ने।
पूरा देश ने देखा।
हाँ, उसके अलावा 27% पहली बार केंद्रीय विद्या संस्था में, केंद्रीय विद्यालय में, नवोदय पाठशाला, सैनिक पाठशाला और न्याय विश्वविद्यालय में पहली बार आरक्षण लागू किया मोदी जी के नेतृत्व में, ताकि OBC समाज के छात्रों को लगभग 4 लाख आज लाभान्वित हुए। उतना ही नीट माध्यम से जो मेडिकल सीट्स में जो परीक्षा होने वाला है, उसके अंदर भी इस वर्ष में मोदी जी ने एक साहसपूर्वक निर्णय लेकर 27% आरक्षण OBC छात्रों को दिया गया, ताकि एमबीबीएस और एमडी में, अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट में 4,500 आज OBC छात्रों ने डॉक्टर बनने का आज मौका ने मोदी जी ने दिया। इतना ही नहीं, सामाजिक और शैक्षणिक रूप से जो पिछड़ा है उनके अलावा आर्थिक रूप से जो भी पिछड़े है, गरीब है, ईडब्ल्यूएस के नाम पे 10% उनको भी आरक्षण दिया गया है, ताकि 1500 लोगों को आज डॉक्टर बनने का गरीब बच्चों को। इस तरह मोदी जी ने पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में जो कर्मचारी थे उन बच्चों को पहले आरक्षण का प्रावधान नहीं था। मोदी जी आया,
तो सर, यहाँ पे एक सवाल उठता है कि मतलब लोगों के बीच में भी एक कंफ्यूजन रहता है कि अगर 2014 के बाद ये सब हुआ तो उससे पहले आरक्षण को लेकर क्या व्यवस्था थी जब कांग्रेस की जब सरकार थी?
कांग्रेस तो शुरू से पंडित जवाहरलाल नेहरू जमाने से लेकर हमेशा OBC को धोखा देते आई और जब जब समय पर आरक्षण का मुद्दा विरोध किया। 1953 में जो काका कालेलकर कमीशन घटाया, वो अन्य सिफारिश जो किया सरकार को, वो ठंडे बस्ते में डालकर फेंक दिया नेहरू जी ने। 17 साल प्रधानमंत्री थे, कभी OBC समाज का उत्थान के लिए जिक्र किया नहीं, जितने भी सिफारिश थे उसको लागू भी नहीं किया। बाद में इंदिरा गांधी आई, वो भी 16 साल प्रधानमंत्री बने, तभी भी सिर्फ OBC समाज को वोटर के नाते देके मगर उनके हित के लिए आरक्षण का जब जब मुद्दा आया, वो बताते थे कांग्रेस के नेता, जाति आधारित आरक्षण नहीं होना ताकि देश विभाजन जाति आधार हो जाएगा। इस तरह जब गैर कांग्रेस सरकार, जब मोरारजी देसाई नेतृत्व में जनता पार्टी का सरकार बना, जब BJP उसमें भागीदार थे, तभी मंडल कमीशन लागू किया गया। अचानक मोरारजी देसाई सरकार गिरने से फिर वो अमल नहीं हुआ। बाद में राजीव गांधी आया, अमल नहीं किया। इंदिरा गांधी आया, अमल नहीं किया। फिर जब वीपी सिंघल गैर कांग्रेस सरकार है, तब मंडल कमीशन सिफारिश जब किया सदन में, तभी विरोधी दल नेता के नाते राजीव गांधी उसका पूरा विरोध किया और बताया कि ये जाति आधारित आरक्षण नहीं होना चाहिए, होना तो आर्थिक रूप से, आर्थिक माध्यम से होना चाहिए। ये डॉक्टर बाब
मतलब सर, प्रारंभ से ही कांग्रेस विरोध कर रही थी आरक्षण को लेकर।
डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने जब दबाव डाला नेहरू के ऊपर, तभी काका कालेलकर कमीशन घटाया, मगर अमल नहीं किया, सिफारिश नहीं किया। वो अंबेडकर जी इतना नाराज थे नेहरू जी के ऊपर, कांग्रेस सरकार थे, आखिर वो इस्तीफा देना पड़ा। इस तरह हमेशा कांग्रेस विरोधी था और जो भी अन्य क्षेत्रीय दल जो है, चाहे आरजेडी हो, सपा हो, बसपा हो, बीजू जनता दल हो, ये हमेशा ये OBC समाज के विरोधी थे। समय समय पर ये विरोध किया और मोदी जी ने 2017 में पिछड़ा वर्ग आयोग के लिए संवैधानिक दर्जा देने के समय में भी सदन में इतना वामपंथियों कांग्रेस मिलकर राज्यसभा में बिल को तो हरा दिया, मगर जिद पे लेकर मोदी जी ने एक साल के बाद फिर लागू किया। इतना ही नहीं, मैं जैसा बोला बैकलॉग पोस्ट है केंद्रीय विश्वविद्यालय में, वो पूरे के पूरे नॉट फाउंड सूटेबल OBC समाज के। तो बाद में हम OBC मोर्चा के नेतृत्व प्रधानमंत्री जी मिले, हमारे शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को आदेश दिया गया कि तुरंत एक सर्कुलर निकालो, जितने भी बैकलॉग पोस्ट, लगभग दस हज़ार पोस्ट निकले बैकलॉग OBC समाज के, एस सी एस टी के। आज देश के अंदर देखें तो नौ दस से ज़्यादा प्रोफेसर्स नहीं OBC समाज के, मगर चार महीने के अंदर लगभग दस हज़ार लोग आज OBC समाज के अंदर चार हज़ार आज नियुक्त किया गया। ये मोदी जी का देन है। और उड़ीसा के अंदर बीजू जनता दल लगभग चौपन प्रतिशत OBC समाज है आज, पॉपुलेशन है, मगर आज ये सरकार हमेशा ये टुकरा दिया आरक्षण, ना शिक्षा में आरक्षण है, सरकारी प्रदेश सरकार में आरक्षण है बताता ग्यारह परसेंट, वो भी अमल नहीं करता, और बीसी कमीशन का लागू नहीं करता, और सत्ताईस प्रतिशत केंद्र जो सरकार जो आज सिफारिश किया उसके उसके अंदर भी आज यहाँ प्रदेश के अंदर जितने भी OBC समाज के वो सूची को वो केंद्र को नहीं भी जाता ताकि सेंट्रल लिस्ट में भी उसका आ, जमा हो।
जी। जो पॉपुलेशन है उससे आधे से ज़्यादा।
इस तरह या उड़ीसा के अंदर चौपन प्रतिशत OBC समाज रहने के बावजूद भी न आरक्षण है। स्थानीय इकाइयों में, राजनीति के अंदर स्थानीय इकाइयों में जो आरक्षण मिलना है OBC के लिए, नहीं तो आज राजनीति में नहीं आ पाएंगे, वो भी अमल नहीं होता।
सर, इसमें समस्या क्या है? अगर OBC जो वर्ग हैं, जो पिछड़ा वर्ग है, उसको अगर आरक्षण दिया जाए तो राज्य का ही अर्थनीति या इकोनॉमी वो आगे जाएगा। उनको अगर शिक्षा में हो या नौकरी में हो आरक्षण मिले तो इसमें सरकार की क्या प्रॉब्लम है या बीजू जनता की क्या प्रॉब्लम है, या आपको क्या लग रहा है यहाँ पे आए आप देखें?
ये देखो, पहले से जो वंचित है, पीड़ित है, शोषित है, पिछड़ा है, दलित, अन्य वर्गों ने लगभग पचहत्तर साल से किस तरह आज शिक्षा में हो, नौकरी में पीछा पड़ने से पीछा ही पड़ गया है, छूट जा रहे हैं, मेन स्ट्रीम में आने का मौका ही नहीं मिल रहा। मगर बीजू जनता दल सरकार जो है या ऐसा राजनीति करती, OBC समाज के नाम पर वोट तो पाती है, मगर उनका जब हक आती है, उनका जब प्रावधान जो है हर देश के अंदर, हर प्रदेश में वो आबादी के अनुसार आरक्षण दिया जाता है। मगर ताजुब है आज उड़ीसा में शिक्षा भी, भी नहीं है, तो शिक्षा में अगर OBC समाज को अगर आप आरक्षण नहीं दिए तो वो कैसा पढ़ सकते हो, कैसे आगे सकते हैं? क्योंकि वो आर्थिक रूप से, शैक्षणिक रूप से, सामाजिक रूप से पिछड़ा है और समाज में उनको जुड़ा नहीं जाता है। जब तक उनको पढ़ाई नहीं मिलती तब तक उनको नौकरी नहीं मिलती, वो समाज में किस तरह वो जिएगा। इसलिए आज मोदी जी ने सब देश के अंदर उनको एक गरीबों का मिसैया और अभिनव महात्मा ज्योतिराव फुले मानते हैं, क्योंकि नौ साल के अंदर जो सरकार इसके पहले जो थे नहीं किए वो आज मोदी जी किया जा रहा है। उतना ही योजना जो बना रहे, देखो किसान सम्मान निधि योजना या उज्ज्वला योजना हो या प्रधानमंत्री आवास योजना हो, मुद्रा योजना हो, किनके लिए? ये गरीब, गरीब में कौन है फिर? फिर पिछड़ा वर्ग ही है। ये देखो आज मुझे मैं आपको बताना, मैं गर्व मानता हूँ कि लगभग बारह करोड़ किसानों को आज किसान सम्मान निधि नाम पे आज हर साल छः हज़ार रुपये दिया जा रहा है। और कोरोना कालखंड में जो निःशुल्क राशन दिया जा रहा है अस्सी करोड़ आबादी को लगातार हर परिवार में हर व्यक्ति को पाँच किलो। आज कल कैबिनेट भी फिर एक साल के लिए आज लगभग आज कितने आज देखो आ, गरीब इसमें लाभान्वित हो रहे, ताजुब होता आपको पता चलकर, क्योंकि मुद्रा के अंदर अड़तीस करोड़ लोग गरीब फायदा हो गए। उसीलिए जनधन खाता में अड़तालीस लोग आज गरीब उसमें खाता खोले, ताकि कोई दलाली व्यवस्था नहीं है। कांग्रेस के ज़माने में राजीव गांधी प्रधानमंत्री के नाते बताए वो, मैं दिल्ली से सौ रुपये भेजा गरीब के हित के लिए, वो पचासी रुपये दलाली खाता था, पंद्रह रुपये बचता था गरीब के खाते में। मगर आज मोदी के ज़माने में दिल्ली से आज छः हज़ार रुपये किसान के खाते में पहुंचा है तो सीधा सीधा बैंक के खाते में पहुंचा। ये है ये जनधन खाता। और देखो लगभग बारह करोड़ गरीबों के लिए टॉयलेट बनाया। आज लगभग साढ़े तीन करोड़ गरीब लोगों के लिए आवास योजना के नाम पर हर गरीब के सर पर छत बनाया आज मोदी जी ने। लगभग दस करोड़ उज्ज्वला गैस। इस तरह मोदी जी ने जो भी निर्णय योजना बनाया, निर्णय लिया गया, वो गरीब के हित में। गरीब माने उसमें पिछड़ा है, दलित है, ये अन्य वर्ग है, इसलिए मोदी जी को आज गरीबों का मसीहा मानते हैं।
जी यहाँ पे एक बीजेडी की सरकार हर बार जब उनको जवाब देना पड़ता है वो बोलते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का रोक है, सुप्रीम कोर्ट का हवाला देते हैं, हम इसीलिए सत्ताईस परसेंट आरक्षण दे नहीं सकते हैं। ये सुप्रीम कोर्ट का हवाला हर बार दिया जाता है, लेकिन अलग राज्य महाराष्ट्र जैसे हम राज्य बोल सकते हैं, उन्होंने तो पचास परसेंट से ज़्यादा भी दे रखा है। इसके ऊपर क्या बोलेंगे?
ये बीजू जनता दल के नेता नवीन पटनायक सब झूठ बोलते हैं। आज आप जैसे बोले यही मुद्दा महाराष्ट्र में आया, वहाँ पे भी कांग्रेस, एनसीपी, उद्धव ठाकरे शिवसेना वहाँ पे भी धोखा दिया। स्थानीय निकाय में पचास प्रतिशत सीमा को लेकर हाईकोर्ट ने जब खारिज किया तो फडणवीस जी ने और शिवसेना का शिंदे जी ने मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री बनने के बाद तुरंत कमीशन जो OBC कमीशन से बैठक कर कर आंकड़े निकाले, डेटा निकाले, उच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट पहुंचे ताकि आरक्षण फिर आज प्रावधान दिया गया। क्योंकि लगभग पचास हजार OBC समाज के लोगों को आज ग्राम मुखिया, सरपंच, जिला परिषद कांग्रेस की वजह से या उद्धव ठाकरे शिवसेना की वजह से एनसीपी के नहीं बन सकी। मगर जो भी बचा था महाराष्ट्र में अब चुनाव हुआ और OBC समाज के आरक्षण से हुआ। मध्य प्रदेश में यही हाल हुआ, जब तक हमको OBC का आरक्षण नहीं मिलता तब तक चुनाव ही नहीं लगाएंगे बोले, और कोर्ट को गए शिवराज सिंह चौहान BJP मुख्यमंत्री, फिर कोर्ट से भी आज आदेश लाया और चुनाव गया। ये क्यों नहीं हो रहा उड़ीसा में? इसीलिए कि ये मन नहीं है उनको, बीसी समाज आगे बढ़ने का उनका मानसिक स्थिति नहीं है, इसीलिए वो हमेशा बीसी को टोक किसी ना किसी बहाने पर उनका आज हक छीन लेते हैं।
लेकिन ये लोग बोल रहे हैं कि हम अपने पार्टी में, अपने दल में OBC को संरक्षण देते हैं, महिलाओं को देते हैं, ये बातें बोलते हैं। ये जब भी चुनाव आता है, जब भी OBC का या आरक्षण का जब मुद्दा विरोधी उठाते हैं।
मैं इनको अनुरोध करता हूँ तुरंत OBC का उड़ीसा के अंदर सेंसस कराओ, जितना आबादी है उनके आधार पर बजट बनाओ, आरक्षण दो, हमारे हक आप देना पड़ेगा। आप कोई हमको या पार्टी के ओर से देना ऐसा नहीं, हमारा जो संवैधानिक माध्यम से जो हमको हक मिलना चाहिए वो हक देना है, ये हमारा हक है। इसलिए OBC मोर्चा उड़ीसा में हो, ज़रूर OBC समाज के हक पाने के लिए आने वाले दिनों में बड़ी पैमाने से आंदोलन करेंगे, चाहे शिक्षा में आरक्षण के लिए, प्रदेश सरकार में आरक्षण के लिए और स्थानीय इकाइयों में भी आरक्षण के लिए ज़रूर लड़ेंगे। अब जब BJP सरकार में आती, अगर ये बीजू जनता दल नहीं करेंगे तो हम सरकार में आने के बाद तुरंत किस तरह महाराष्ट्र में किए, किस तरह मध्य प्रदेश में किए, उड़ीसा में भी हम करके दिखेंगे। क्योंकि जहां डबल इंजन सरकार है मोदी के नेतृत्व में केंद्र में और प्रदेश में हमारा BJP जहां जहां मुख्यमंत्री है, OBC सुरक्षित है, OBC आज विश्वास है और भरोसा से और BJP के साथ है, इसलिए उनको आज न्याय मिल रहा है।
आखिरी सवाल से पहले एक छोटा सा सवाल, देखिए अब हम देख सकते हैं डिपार्टमेंट सब होता है, जब मंत्रिमंडल का गठन होता है, एस टी एस सी के कल्याण के लिए एक डिपार्टमेंट है, हर विभाग का किसानों के कल्याण के लिए डिपार्टमेंट है, तो यहाँ पे एस टी OBC के लिए कोई एक डिपार्टमेंट होना चाहिए क्या है? आप क्या
ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि आज इतना 54%, चौपन परसेंट आज आबादी रहने के बाद भी उनको अगर न्याय नहीं मिला तो ये सरकार किन के लिए? आज भारतीय जनता पार्टी मोदी जी सरकार, हम जब बोलते हैं सबका साथ सबका विकास, आज इस सरकार मोदी सरकार ने सबका सरकार बना, गरीबों का, किसानों का, दलितों का, पिछड़ों का, महिलाओं का, युवाओं का, सभी का, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति सभी का बना। क्योंकि एक बार देखिए, जब BJP को मौका आया राष्ट्रपति बनाने का, एक मुस्लिम विद्वान को हम राष्ट्रपति बनाए, एक बार दूसरा बार मौका आया एक दलित को आज हम राष्ट्रपति बनाया, और तीसरा बार मौका आया जब हमको एक हमारे जो गरीब आदिवासी महिला मुर्मू समाज के जो स्वतंत्र के समय में किस तरह ब्रिटिश के खिलाफ लड़े, दस हजार लोग जान खो गए इस देश के लिए, उस समाज से, उस जाति से आज मोदी जी द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति बनाने का हम जब प्रयास करें, किस तरह ये कांग्रेस अन्य दलों ने उनको हराने के कोशिश साजिश किए, मगर आज हमारे साथ लोग थे, हमारे साथ हमारे प्रजाप्रतिनिधि थे। आज द्रौपदी मुर्मू को पचहत्तर साल के आज़ादी के अंदर एक गरीब परिवार से संघर्ष करके आई एक महिला को, आदिवासी महिला को हम राष्ट्रपति बनाए। एक अति पिछड़ा वर्ग समाज से आए हुए मोदी जी गरीब परिवार में से आए प्रधानमंत्री बने। ये BJP का रवैया। आप सिर्फ अपने परिवारों के लिए काम करते हैं, आपके हितों के लिए काम करते हैं, मगर मोदी जी BJP पूरा देश हम अपना परिवार समझते हैं, हर नागरिक को हमारा परिवार समझते हैं। आप क्या समझते हैं? हमारा परिवार ही पूरा देश समझते, हमारा परिवार ही पूरा उड़ीसा समझते। इसलिए इतना अंतर है, लोग जानने लगे। ज़रूर आने वाले दिनों में उड़ीसा में भी परिवर्तन आएगा और ज़रूर BJP को लोग मानेंगे, चाहेंगे। वो विकल्प हम जो BJP है, आने वाले दिनों में ज़रूर BJP सरकार सत्ता में आएगा और OBC समाज को न्याय दिलाएंगे।
इसी, इसी के साथ आखिरी सवाल रहेगा आपसे। आपने बोला कि OBC समाज को आरक्षण मिलेगा अगर यहाँ पे BJP सरकार बनाएगी, तो एक डेढ़ साल में ही आम चुनाव आने वाले हैं 2024 के, तो उसमें आपको BJP का स्थिति क्या देखते हैं उसमें? मतलब ये OBC तो एक बड़ा मुद्दा है, उसके साथ अलग बहुत सारे मुद्दे हैं, तो आपको क्या लग रहा है प्रेडिक्शन, आप क्या कुछ कर सकते हैं?
देश भर में लोग यही चाह रहे हैं कि भ्रष्टाचार रहित, परिवार रहित एक सरकार बनना चाहिए हर प्रदेश में। जिस तरह मोदी जी ने नौ साल के अंदर छोटा सा आरोप भी आज भ्रष्टाचार के बारे में नहीं है। इसके पहले यूपीए कांग्रेस सरकार में देखे रोजाना किस तरह घोटाले घोटाले घोटाले, आज इतना आज पारदर्शिता से सरकार चल रही है, वैसी तरह सरकार हर प्रदेश में चाहते हैं। इसलिए भारतीय जनता पार्टी सभी का समर्थन लेकर डबल इंजन सरकार आज उड़ीसा में भी बनाएंगे और लोग भी मान रहे, लोग भी चाह रहे भी।
डबल इंजन। बहुत बहुत धन्यवाद। ଆମେ ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲେ OBC ମୋର୍ଚ୍ଚାର ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ସଭାପତି ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ଡକ୍ଟର କେ ଲକ୍ଷ୍ମଣଙ୍କ ସହିତ, ଏବଂ ସେ ଯାହା କହୁଥିଲେ ଯେ ଆଗକୁ ଆହୁରି ଲଢ଼େଇ ଜୋରଦାର ହେବ ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପଛୁଆ ବର୍ଗଙ୍କୁ ସେମାନଙ୍କର ହକ୍ ମିଳିନାହିଁ, ସଂରକ୍ଷଣର ଯେଉଁ ତାଙ୍କର ଅଧିକାର ଅଛି ତାହା ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଓଡ଼ିଶାରେ ମିଳିନାହିଁ ସେ, ସେ, ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆନ୍ଦୋଳନ ଆହୁରି ଜୋରଦାର ହେବ ଏବଂ ଚବିଶରେ ଦୁଇ ହଜାର ଚବିଶ ସାଧାରଣ ନିର୍ବାଚନରେ ମଧ୍ୟ OBC ବର୍ଗ ଏଠାକାର ବିଜେଡ଼ି ସରକାରକୁ ଜବାବ ଦେବେ, ଏ ଦମ୍ଭୋକ୍ତି ମଧ୍ୟ ସେ କରିଛନ୍ତି। ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ ହେମନ୍ତ ସେଠୀଙ୍କ ସହ ପ୍ରଦୀପ୍ତ ମହାପାତ୍ର, Argus News।